नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है एक बार फिर से एक नई वीडियो में। तो दोस्तों JKSSB क्लास फोर्थ के जो कैंडिडेट्स का उनके लिए दो इंपॉर्टेंट नोटिस आए हुए हैं, ठीक है, जेकेएसएसबी की तरफ से। एक तो उनकी रिवाइज आंसर की हुई है, ठीक है, और सेकंड जो है उनका पोस्ट उनको प्रेफरेंस देने का मौका दिया गया है जेकेएसएसबी द्वारा, ठीक है। दोनों नोटिस जो है मैं आपको कंप्लीटली बताऊंगा इसमें क्या क्या लिखा हुआ है। सबसे फर्स्ट जो है आपका, हम बात करें रिवाइज और फाइनल आंसर की of the O M R base objective type जो रिटन एग्जामिनेशन आपका हुआ था, ठीक है, क्लास फोर्थ के लिए, जैसे सत्ताईस, अट्ठाईस और एक मार्च को, ठीक है। कुछ कैंडिडेट्स ने जैसे सेकंड आप पैराग्राफ में देखोगे, where link was activated on the official website of the JKSSB for sharing the answer key of the different set along with the provision of the submitting the representations if any. जो कुछ कैंडिडेट्स ने आपत्ति जो उनकी पाई ये हमारा क्वेश्चन सही है, आपके आंसर की के अकॉर्डिंग गलत है, मतलब हमारा क्वेश्चन सही है लेकिन आपने गलत किया हुआ है, ठीक है। उसकी जो थी उसमें लगभग चार सौ चौहत्तर जो टोटल चार सौ चौहत्तर कैंडिडेट्स थे उन्होंने आपत्ति की लगभग सौ क्वेश्चन के अकॉर्डिंग, ठीक है, उनका जो सौ क्वेश्चन टोटली इतने कैंडिडेट्स हैं आपत्ति की सौ क्वेश्चन की, ठीक है। अब जो उनका मेडिकल, उनका जो बोर्ड था एक्सपर्ट्स थे जे के एस एस क्लास के, ठीक है, जो एग्ज़ाम चेक कर रहे थे उनके according it has been found that there is a no change in the declare answer key. जो उस समय उन्होंने आंसर की को किया था डिक्लेयर, ठीक है, उसके अकॉर्डिंग वो क्वेश्चन उसमें कोई चेंजिंग नहीं की गई है, ठीक है। और फिर भी अपना आंसर की रिवाइज हो रही है, अब हर एक कैंडिडेट आंसर की चेक कर सकता है अपनी। बाकी जो आपका द रिजल्ट और short list will be prepared as per has the already declare answer key. Answer key के अकॉर्डिंग ही आपका रिजल्ट जो है तैयार किया जाएगा, ठीक है। आप फिर भी अपने आंसर की दोबारा चेक कर सकते हैं जो कैंडिडेट्स करना चाहता है। नेक्स्ट अपनी नोटिफिकेशन में चलें तो वो है आपका seeking the preference for the various district और डिवीजन यूटी कैडर पोस्ट के लिए, ठीक है। जैसे आप सभी को बताइए टोटल वैकेंसी है इसकी पचास आठ हज़ार पाँच सौ पचहत्तर वैकेंसी है डिस्ट्रिक्ट यूटी और डिवीजन कैडर की, ठीक है। क्लास फोर्थ की जो एडवर्टाइजमेंट निकाली गई थी उसकी डेट वगैरह बताई गई है। तो एट टाइम जब आपने ये फॉर्म फिल किया था उस समय आपसे प्रेफरेंस नहीं लिया गया था कि आप यूटी का भर रहे हो या डिस्ट्रिक्ट का भर रहे हो या आप डिविजनल का कर रहे हो, क्योंकि उस समय सिंपल आपसे class fourth post for the class fourth आपने टिक कर दिया था, देन आपका फॉर्म अप्लाई हो गया था। उसके बाद आपका रिटर्न एग्ज़ाम हुआ तीन शिफ्टों में, सत्ताईस, अट्ठाईस फरवरी और एक मार्च को, ठीक है। अब आपका एग्ज़ाम कंप्लीट हो चुका था, अब आपकी आंसर की आ चुकी है, आपकी रिवाइज आंसर की भी होगी। अब टाइम है आपके फाइनल रिजल्ट का डिक्लेयर करने का।
इसलिए आपसे प्रेफरेंस मांगा गया है। तो अब कुछ कैंडिडेट्स बोलेंगे कि पूछना चाहेंगे कि क्वेश्चन होगा माइंड में कि हम प्रेफरेंस कौन सा भरें, तो आपने चेक करना है कि आप डिस्ट्रिक्ट का वैकेंसी ज़्यादा है या डिवीज़न की या यूटी की, उसी अकॉर्डिंग अपना प्रेफरेंस आप भर सकते हैं, ठीक है। इसकी डेट कब से है और आप कब से इसको अप्लाई कर सकते हैं तो नीचे हम बताएंगे आपको। बस जैसे एक आप नोटिफिकेशन देखो, candidate will be required to indicate the order of the preference for the allotment. आपको उसी अकॉर्डिंग जो है आपको अलॉट की जाएगी वैकेंसी। आप सिलेक्टेड अगर JKSSB क्लास फोर्थ का रिटर्न क्वालिफाई कर लेते हो, जो मेरिट उसका जाएगा, तो आपको उसी अकॉर्डिंग जो है वैकेंसी यानी दी जाएगी। हर एक डिस्ट्रिक्ट और डिविजनल का क्या जो है मेरिट अलग अलग बनेगा वैकेंसी के अकॉर्डिंग जितने कैंडिडेट्स होंगे। इसका आप J K S S B dot N I C dot in पर छब्बीस तीन दो हज़ार इक्कीस से एक चार दो हज़ार इक्कीस तक आप जा सकते हैं। फिर जैसे आपका ये प्रोसेस कंप्लीट होता है देन आपका रिजल्ट जल्दी ही डिक्लेयर कर दिया जाएगा, ठीक है। इसलिए आपसे प्रेफरेंस मांगी गई है। जैसे कोई लेटर नोटिफिकेशन आती है फिर आप तक पहुँच, तो उसके लिए आपको मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर देना, ठीक है दोस्तों। ओके बाय, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।